अब हम देखेंगे कि हम इंटायर कॉलम को और इंटायर रो को किस तरीके से सिलेक्ट कर सकते हैं। मेरे पास ये एक डाटा सेट है, मैं ये चाहता हूँ कि इसमें जो कॉलम्स हैं A B C D E, इनमें से मैं किसी एक कॉलम को इंटायरली सिलेक्ट करना चाहूँ तो मैं क्या करूँगा कि लेट्स सपोज ये मेरे पास है कॉलम ई, इसके ये जहाँ पे कॉलम नेम ई है इसको अगर मैं इस यहाँ पे जाके अगर मैं क्लिक करता हूँ तो ये पूरे का पूरा जो कॉलम है एंटायर कॉलम ये सिलेक्ट हो जाएगा। इसी तरीके से अगर मैं रोज़ पे जाऊँ तो रो पे लेट्स सपोज मैं रो नंबर थ्री पे ला, ला के, अभी मैंने कोई क्लिक नहीं किया, जस्ट मैं माउस लेके आऊँ रो थ्री पे ला के, जब ये एरो साइन शो हो तो इस पे जाकर मैं ये क्लिक करता हूँ तो मेरे पास ये इंटायर रो जो है उसमें जितने भी सेल्स हैं वो सारी की सारी रो जो है वो सिलेक्ट हो जाती है। ये तो मेथड है कि हम किस तरीके से रो को और कॉलम को, इंटायर कॉलम को और इंटायर रो को इंक्लूडिंग ऑल द सेल्स हम किस तरीके से सिलेक्ट कर लेते हैं। लेकिन अब अगर यहाँ पे मैं कहूँ कि मुझे ये तो मेथड है कि हम किस तरीके से रो और कॉलम को सिलेक्ट कर सकते हैं। अब मैं अगर चाहूँ कि मैं किस तरीके से रो और कॉलम को सिलेक्ट करूँ जिनमें सिर्फ डाटा मौजूद है, वो रोज़ और वो कॉलम्स मैं किस तरीके से सिलेक्ट करता हूँ। सिंपल मेथड है, आपने जहाँ पे कॉलम का नेम है, फर्स्ट सेल है, मतलब उस कॉलम का first cell, let's suppose column E है तो ई वन जो सेल होगा, अगर कॉलम डी है तो वो डी वन जो सेल होगा, मतलब कि उस डेटा सेट के फॉर्मेट में जो आपके पास कॉलम का हेडर है उस पे आपने ला के क्लिक करना। अब देखें ये ई कॉलम है, ई कॉलम में मेरे पास सेल अमाउंट वाला हेडर है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। इस पे क्लिक करने के बाद मैंने क्या करना है, प्रेस करना है शिफ्ट प्लस कंट्रोल, और अगर मैं डाउन एरो की प्रेस कर देता हूं तो मेरे पास वो कॉलम पूरे का पूरा जहां तक डाटा है वो सिलेक्ट हो जाएगा। कॉलम में जहां तक डाटा है वहां तक उस कॉलम को सिलेक्ट करने के लिए कॉम्बिनेशन की जो है वो है shift plus control plus down arrow key। ये शॉर्ट की है for selection of column having data. अब अगर मैं ये चाहता हूं कि मैं रो को सिलेक्ट कर लूं जिस रो तक डाटा है, तो क्या करूंगा, इसी तरीके से ये हमारा है रो फोर में पहला सेल जो है उसको सिलेक्ट करके शिफ्ट प्लस कंट्रोल और लेफ्ट एरो की, shift plus control plus down arrow key अगर प्रेस करेंगे तो वो हमारे पास है कॉम्बिनेशन की for selection of column having data.
Plus control plus down arrow key अगर हम प्रेस करेंगे तो ये हमारे पास कॉम्बिनेशन की है for selection of columns having data. उस कॉलम को जहाँ तक डाटा है उस सेल तक सिलेक्ट करने के लिए हम shift plus control plus down arrow key use करते हैं। और अगर मुझे रो को सिलेक्ट करना है for selection of row having data तो शिफ्ट प्लस कंट्रोल और लेफ्ट की को प्रेस करेंगे तो हमारे पास वो रो और कॉलम जो है वो सिलेक्ट हो जाएंगे जहाँ तक सेल्स में डाटा मौजूद है।